कहाँ पे मैंने किया है अबॉर्शन, कौन सा डॉक्टर है, कौन सा हॉस्पिटल है, ये क्लियर बकवास है और लोग इस तरह अगर बकवास फैला रहे हैं तो ये बहुत ही गलत बात है। Jasleen Matharu उस घर में रही है, वो बिल्कुल रियल रही है। जिस तरह से वो चिल्लाती है, जिस तरह से वो पागल बिहेव करती है, क्रेजी हो जाती है, वैसे ही लड़ी हूँ और वैसी ही मैं हूँ। सलमान सर ने कभी नहीं कही है, फीडबैक कभी नहीं आया कि जसलीन दिख नहीं रही है। सेलेब्स के साथ हम झगड़ा करेंगे, घुसेंगे, अननेसेसरी टॉपिक्स, कोई मतलब ही नहीं, कोई झगड़ा ही नहीं।
Bigg Boss के फिनाले में अब सिर्फ कुछ ही दिन बचे हैं। ऐसे में आज Bigg Boss की चर्चा पर हमारे साथ हैं Bigg Boss की most stylish contestant Jasleen Matharu. Welcome to Hindi Rush.
Hey, thank you, thank you Shreya.
तो आप Bigg Boss की चर्चा करने के लिए तैयार हैं?
बिल्कुल।
तो सबसे पहला सवाल होगा कि जब आप Bigg Boss के घर से बाहर आई, पूरे एक हफ्ते हो चुके हैं आपको, तो कैसा रहा एक्सपीरियंस?
हम्म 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 हम्म। आ, बहुत अच्छा लग रहा है। आ, जो चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, you know मेरे पेरेंट्स अपसेट थे कुछ चीज़ों को लेके, तो अब वो सॉर्ट आउट हो गई है। या
ओके, तो बाहर आने के बाद क्या चीज़ सबसे पहले, बहुत सारे लोग दिखते हैं, बहुत एक नई हवा होती है।
हाँ। <laughs> सी it's just that वो माइक और you know Bigg Boss की आवाज़ सुनने के लिए थोड़ा सा लगता है कि अभी वो आवाज़ नहीं आ रही है, और माइक तो अभी भी मैं बाथरूम जाने से पहले मुझे चेक करना पड़ता है मैंने माइक पहना है या नहीं, तो मैं बार बार ऐसे सेट करने की कोशिश करती हूँ, बट अब वो माइक मेरे पास नहीं है। तो ऑफकोर्स घर से बाहर आते ही जब इतने सारे लोग एक साथ देखने मिले तो फिर थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था, because हम इतने टाइम तक अंदर ही थे और you know एक कन्फाइंड जगह पर थे, तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है और एकदम से बाहर आना, एकदम सारे लोग देखे तो थोड़ा सा घबराहट सी होने लग गई थी।
जसलीन, जब आप Bigg Boss के घर में गई थी, बेसिकली Bigg Boss के मंच पे थी, तो आप दोनों की जोड़ी जो विचित्र थीम इस बार था Bigg Boss का, सबसे ज्यादा विचित्र लगी थी लोगों को।
हम्म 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 <laughs>
तो और जैसे ही आप घर में गई तब से कंट्रोवर्सी ने आपका पीछा नहीं छोड़ा।
हाँ।
घर के अंदर आप थी लेकिन घर के बाहर आपकी कंट्रोवर्सीज थी।
करेक्ट।
तो कई सारी चीज़ें ऑफकोर्स आपने क्लियर की होंगी घर से बाहर आने के बाद, तो उनमें से कौन-कौन सी चीज़ें थी, जैसे कि आपके फादर भी थे, तो क्या बातें हुई आपकी?
हम्म जी। सी कंट्रोवर्सी जो भी हुई थी ये मुझे पता ही नहीं था पहली बात तो, बाहर आके ही मुझे मालूम पड़ा है कि इतनी बड़ी बात हो गई है। तो घर के अंदर तो मेरे लिए एक नॉर्मल सी बात थी कि हम एक घर में रह रहे हैं और कोई दुनिया का अता पता नहीं, कुछ नहीं पता चिड़िया कहाँ से उड़ रही है। हम चिड़िया देखकर भी खुश हो जाते थे जब एक छोटी चिड़िया आ जाती थी और एक बिल्ली भी आ गई थी तब हम उसे भी देख के बहुत खुश हो गए थे। तो ऐसी चीज़ें होती थी घर में। अब बाहर आते ही डैड को सबसे पहले समझाया कि डैडी ऐसा कुछ नहीं है, you know you know मजाक था वो, मैंने एक प्रैंक किया था और अनूप जी भी काफ़ी अपसेट थे उस चीज़ को लेके, तो पहले तो वो सॉर्ट आउट किया। उसके बाद बहुत सारे सवाल आए मेरे और शिवाशीष को लेके या मुझे और सोमी एंड रोमिल को लेकर, तो ये सारी पहले चीज़ें मैंने सॉर्ट आउट की हैं और अब तक करती आ रही हूँ। तो जिस तरह के आपके भी सवाल आने वाले हैं मुझे पता है, तो वही कर रही हूँ बाहर आके बस।
तो अनूप जी के साथ आपकी मुलाकात हुई और क्या कहा?
जी।
घर के अंदर तो आप लोग की ज़्यादा बातें नहीं हो पाई जब वो सेकंड टाइम गए थे, लेकिन जब बाहर आई तो किस तरह की बातें हुई आप दोनों में?
जी। हम्म हम्म। आ, अनूप जी से मैंने पहले फ़ोन पे ही बात हो गई मेरी, मैं उनसे मिल नहीं पाई हूँ क्योंकि आप लोगों ने मेरा पीछा अभी तक छोड़ा नहीं है, तो मैं उनसे नहीं मिल पाई हूँ, बट जल्दी मिलने वाली हूँ उनसे, क्योंकि वो गुरु तो मेरे हमेशा ही रहेंगे एंड मैं उनकी शिष्य ही हूँ, तो मिलना जुलना होगा, म्यूज़िक के सेशंस होंगे, बहुत सारी बातें होंगी। बट इस चीज़ को लेके मेरी बात ज़रूर हुई है उनसे, जहाँ मैंने उनसे कहा है कि अनूप जी सॉरी, वो चीज़ बहुत बड़ी हो गई एंड बहुत एम्बेरसिंग हो गया था हम दोनों के लिए, बट I am glad कि चीज़ें अब you know sorted हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं हैं।
आप ऐसी Contestant थी जो कि बहुत लंबे समय तक बिग बॉस के घर में थी, बहुत सारे नए लोग की एंट्री हुई, बहुत सारे शॉकिंग एविक्शंस हुए, तो वो पूरे घर की जो एक्सपीरियंस रहा आपका रहने का और लोगों के साथ, तो किसके साथ आपका कनेक्शन सबसे ज़्यादा हुआ और किसके साथ आपको नहीं लगता कि घर के बाहर भी बनने वाली है?
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। बनने वाली है श्री, दीपिका, मेघा और मेरी, हम चारों जो हैं ये हमेशा के लिए I think friends for life रहने वाले हैं और इसमें कोई चेंजेस तो नहीं होंगे, मेरी तरफ से तो बिल्कुल नहीं होंगे। और मेघा के साथ जो मेरा कनेक्ट रहा है थ्रू आउट, एक बहुत ही कम समय में हम दोनों इतनी अच्छी सहेलियां बन गईं। अ, हम आपस में चुगलियां करती थी, हम आपस में प्यार से रहते थे, रोते थे एक दूसरे के साथ। तो मेघा की कितनी सारी बातें और मेरी कितनी सारी बातें हम एक दूसरे के साथ शेयर करते थे।
हम्म।
जिस तरह से हम उस घर में रहे हैं वो मैं बहुत मिस भी करती हूँ। एंड फ्रेंड्स हम चारों वैसे रहने वाले हैं, लेकिन अ, मेघा फिलहाल बाहर है तो मेघा के साथ ही मिलना जुलना होता है। एंड I am waiting कि कब श्री एंड दीपिका बाहर आएंगे, क्योंकि मैं उनको बहुत मिस कर रही हूँ।
ओके, सो Bigg Boss के घर में बात करें आपकी दोस्ती की शिवाशीष के साथ, ऑफ कोर्स, तो बाहर आके क्या आप शिवाशीष से आपने बात की है और क्या कुछ आप, क्योंकि एक बीच में ऐसा आया था जब शिवाशीष से आपसे काफ़ी दूरियां बना रहे थे क्योंकि शायद वो अपना नाम आपके साथ नहीं जोड़ना चाहते थे, तो आपने ये सारी बातें बाहर आके क्लियर की?
जी, जी। जी, जी। हम्म, हम्म। आ, देखिए, क्लियर करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी because अ, जब वो मिसअंडरस्टैंडिंग हम दोनों के बीच में हुई थी, वो हुई थी अ, कहीं ना कहीं सृष्टि की वजह से हो गई थी, क्योंकि सृष्टि का नेचर रहा है हमेशा से कि जब मैं सौरभ के साथ भी बात करती थी तो उसने पहले सौरभ के साथ जानबूझ के मेरे खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। अ, ये तो सौरभ की समझदारी थी कि उनको समझ में आई, बट शिवाशीष के केस में ये नहीं हो पाया क्योंकि शिवाशीष शायद कहीं ना कहीं उनकी बातों में आ गए एंड अ, उन्होंने काफ़ी उसको सृष्टि ने भड़का दिया मेरे खिलाफ और मेरी और शिवाशीष की उस वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
एंड ऑल्सो, uh, कहीं ना कहीं शिवाशीष, शिवाशीष एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जसलीन अगर घर में है तो फिर वो you know, um, ज़्यादा झगड़ा नहीं करे या इग्नोर करे कुछ चीज़ों को, वो मैं नहीं कर पाई because वो मेरी नेचर नहीं है।
हम्म।
तो it's very obvious कि अगर दो लोग फ्रेंड्स हैं तो, uh, मेरी जो भी हरकतें हैं या मेरे बिहेवियर के साथ मैं ex-, uh, you know, सोच रही थी कि शिवाशीष मुझे एज अ फ्रेंड एक्सेप्ट करेंगे, बट उनको डिफिकल्टी हो रही थी ये समझने में कि मेरा जसलीन का एक डिफरेंट बिहेवियर है और कुछ चीज़ें उसको हर्ट करती है तो वो लाउड हो जाती हैं।
हाँ। हम्म।
अ, शिवाशीष का वैसा नेचर नहीं है, तो वो दोस्ती हम दोनों के बीच में जो you know एक, अ, झगड़ा या कह सकते हैं कि, अ, मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, वो इसी वजह से हुई कि शिवाशीष एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जसलीन वैसे ही रहे जैसे वो चाहते हैं, तो वो नहीं हो पाया।
हम्म।
तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग I think घर के आने के बाद वो, अ, क्लियर करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और ऑफकोर्स हम बहुत अच्छे दोस्त अभी भी हैं, हमारी बात होती है।
बिग बॉस के घर में जब आप थी तो आपका एक और सीक्रेट जो आपने खुद सबके सामने लाया था वो था सुखविंदर सिंह के साथ आपने रिलेशनशिप का।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये, अ, ये एक रूमर ही है और जो लोग बाहर बात कर रहे हैं, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि इस तरह की बात बाहर आएगी। अ, सुखी जी और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं और हमेशा रहेंगे। I have known him for about six years और he is a family friend, घर पे आते हैं, फैमिली से मिलते हैं, तो इस तरह की कोई बात नहीं है। एंड you know आप किसी से बात करते हो या आपकी दोस्ती होती है तो it's not मतलब ज़रूरी नहीं है कि हम किसी रिलेशनशिप में ही हों। और मुझे नहीं पता ये बात कहाँ से आई है, मैंने तो ये बात बिल्कुल नहीं कही है।
लेकिन अनूप जी जब बाहर आए थे तो हमने उनसे ये सवाल किया था, तो अनूप जी का कहना था कि हाँ, हम लोग का फ्रेंड्स का जो ग्रुप था उन्होंने हमें इस बारे में बताया था और मुझे ज़रूरी नहीं लगा कि मैं आपसे पूछूं।
हम्म। जी। नहीं, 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 ये ये बात अनूप जी को भी शायद कहीं गलत सुना होगा उन्होंने, ऐसी कोई बात नहीं है। अ, सुखी जी और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं और हमेशा दोस्त ही रहेंगे। ये क्लियर मिसअंडरस्टैंडिंग है और एक अ, अ, इसमें कोई सच्चाई ही नहीं है।
वेल जसलीन, Bigg Boss के घर में आप और अनूप जी एक साथ गए थे, लेकिन अनूप जी काफ़ी जल्दी घर से बाहर आ गए और आप काफ़ी लंबे समय तक रहीं, तब रियल जसलीन क्या है लोगों को देखने ऑफ कोर्स मिला ही था, लेकिन कहीं ना कहीं आपके जो पास्ट है वो बिग बॉस के घर से जब आप अंदर थी तो बाहर का कई सारी बातें खुल रही थी, जैसे सुखविंदर सिंह वाली बात हो गई और एक और बात सामने आई थी कि आप अनूप जी के बच्चे की माँ बनने वाली थी और that's why आपने उनके साथ, उन्होंने आपके साथ जाने के लिए कहा, और ये सवाल हमने आपके फादर से भी किया था।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ओह गॉड। जी, देखिए जब अ, कोई भी आर्टिस्ट होता है उसके बारे में इस तरह की बातें अ, आती हैं और ये एक क्लियर रूमर है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि अगर ऐसी बात है तो मैं जानना चाहती हूँ कि ये किसने कहा है पहली बात तो, और अ, मुझे जानना है कि अगर ये you know abortion की बात आई है और कहाँ पे मैंने किया है अबॉर्शन, कौन सा डॉक्टर है, कौन सा हॉस्पिटल है। ये क्लियर बकवास है और लोग इस तरह अगर बकवास फैला रहे हैं तो ये बहुत ही गलत बात है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। एंड रही बात पास्ट की, तो ऑफकोर्स अ, लोग कुछ ना कुछ बातें बनाते हैं, लोगों का काम है कहना, तो अ, मुझे इसमें ये चीज़ मुझे अ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर कुछ ऐसे लोग मेरे बारे में कहना भी चाहते हैं तो अब क- कहते रहिए, इसमें कोई सच्चाई है नहीं और मैं क्लियर भी नहीं करना चाहती इस बात को।
वेल, आपको लगता है जसलीन कि आप जब एक नेशनल टेलीविजन पे थी तो आपके जो दोस्त हैं या फिर जो आपके कभी रहे होंगे वो आपका नाम अपने पॉपुलैरिटी के लिए यूज़ कर रहे थे?
जी। बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। I think अ, अ, कुछ लोग you know जो मेरे फ्रेंड्स रह चुके हैं वो जानबूझ के अपना नाम कहीं ना कहीं मेरे साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे थे, बीच में अ, कह रहे थे कि हम जसलीन को जानते हैं, हम बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो it's very obvious कि ये चीज़ें होती हैं और इस बात से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिसको मेरा नाम यूज़ करना है जाओ करो, मैं हाँ ठीक है, फ्रेंड्स फ्रेंड करना है तो लोगों को पता ही है मैं किसके साथ उठती बैठती हूँ, ये चीज़ मुझे क्लियर करने की ज़रूरत ही नहीं है।
ओके, वेल आपके इन्हीं दोस्त में से एक राखी सावंत भी थी जिन्होंने कहा कि मैं जसलीन के साथ बचपन की मेरी दोस्त है वो, और उन्होंने मुझे बताया नहीं है अपने।
हम्म, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अ, वो मेरी फ्रेंड नहीं थी, मैं बहुत छोटी थी जब उन्होंने मेरे पापा की फ़िल्म में काम किया था, तो अ, मैं बहुत छोटी थी और अ, दोस्ती की बात नहीं है, अ, राखी मुझसे काफ़ी बड़ी थी उस वक्त, तो कोई दोस्ती नहीं है, बट हाँ उन्होंने मेरे पापा की फ़िल्म में काम किया था, उ- उस अ, वैसे हम एक दूसरे को जानते हैं।
ओके Jasleen, Bigg Boss की जब आप घर में थी तो कई सारी लड़ाइयाँ भी आपकी हुई, जिनमें से सोमी खान एक है, जिनमें से रोहित सुचांती के साथ भी आपकी लड़ाई हुई, बहुत ज़्यादा लड़ाई हुई।
हम्म। जी। जी। जी, जी। हम्म।
तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं इन लड़ाइयों की वजह से इमेज खराब हो जाती है? आप, आप बिग बॉस के घर में रहते हो तो चौबीसों घंटे आपके ऊपर कैमराज हैं।
हम्म। इमेज खराब तब होगी अगर आप कोई गलत काम कर रहे हो, अगर आप लड़ाई कर रहे हो और किसी सही बात के लिए लड़ रहे हो, अपने हक के लिए लड़ रहे हो, अपने लिए स्टैंड ले रहे हो, तो मुझे नहीं लगता कोई इमेज खराब होने वाली है। और रही बात लड़ाई की, तो हम घर के बाहर भी होते हैं, हमारी किसी से बहस होती है तो हम लड़ते हैं उनसे भी, राइट?
हम्म।
तो क्यों मतलब घर के अंदर अगर है, बिग बॉस के घर में है, तो वो इमेज अपनी आ, ये सोचकर हम ये बैठे कि नहीं हमें लड़ाई नहीं करनी, हमें लोगों के सामने बहुत you know अच्छा दिखाना है अपने आप को, क्यों वो चीज़ करनी है? अगर आप लड़ते हो, अगर आपको कोई गलत चीज़ हो रही है तो बिल्कुल लड़ो, तो ही आपका रियल बिहेवियर you know सामने आएगा।
हम्म।
तो ये फेक बिहेव जो करने वाले लोग हैं वो शायद इस बात से शायद इमेज कॉन्शियस होते हैं और सोचते हैं कि नहीं हमें लड़ाई नहीं करनी है, हमें चुप बैठना है, हमें सब कुछ सहना है। तो मैं वैसी डेफिनेटली नहीं हूँ। जितनी jasleen matharu उस घर में रही है वो बिल्कुल रियल रही है। जिस तरह से वो चिल्लाती है, जिस तरह से वो पागल बिहेव करती है, क्रेजी हो जाती है, वैसे ही लड़ी हूँ और वैसी ही मैं हूँ।
और एक और बात ये थी कि जब आप बिग बॉस के घर में थी तो रोहित सुशांति ने कहीं ना कहीं आपके मेकअप पे और खाने को लेकर बहुत ज़्यादा कमेंट्स पास किए थे।
हम्म। जी। हम्म आई थिंक रोहित बहुत ही बचपना है उनमें, uh, उन्हें पता नहीं कि क्या बात किस वक्त करनी है और uh, uh, मुझे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। उन्होंने काफ़ी बातें मेरे बारे में कही है कि ये तो खाती रहती है या ये मेकअप करती रहती है, तू टास्क मत कर, तू जाके मेकअप कर। मुझे ये लगता है कि रोहित के पास मेरे लिए कुछ कहने के लिए था ही नहीं। अगर आ, इससे वो ढूंढते रहते थे मौका कि क्या मैं इसको बोलूँ, क्या इसे हर्ट करूँ, जबकि उन्होंने ये बातें जो मेरे खाने पे भी कही है या मेरे मेकअप पे भी कही है, ऑफकोर्स ये हर्ट करने वाली ही बातें हैं, ये कोई टीज़ करना नहीं होता किसी को। टीज़ करना एंड हर्ट करना मेरे हिसाब से दो अलग अलग चीज़ें हैं। अगर वो मुझे छेड़ते, कुछ मजाक करते तो ऑफकोर्स बिग बॉस के घर में ये तो होना ही है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट उन्होंने कॉन्स्टेंटली मुझे हर्ट करने की कोशिश की है। तो जब मेकअप के बारे में बात आती भी थी या खाने की बात आती थी, I think उनको एक बड़ा रीज़न चाहिए था, एक बड़ी चीज़ चाहिए थी कि मैं इसको कैसे दुख पहुंचाऊं, you know. तो ये कहने लग गए कि तू टास्क नहीं करती, तू ऐसी है, तू पागल है, ये वो करके उन्होंने बातें बोली। और ये बहुत छोटी सी बातें, उनका सोच इससे पता लगती है कि कितनी छोटी सोच है उनकी कि वो इस तरह की बातें करके सोच रहे हैं कि किसी को वो हर्ट कर रहे हैं या पिन मारने की कोशिश कर रहे हैं। तो all the best to him.
Well, Srishti Rode भी कहीं ना कहीं आपके सामने कहीं ना कहीं टकरार टकरार आप दोनों के बीच में हो जाती थी, जिनमें से एक ये चीज़ थी कि वो कहते थे कि तुम सफाई से नहीं रहती, तुम, तो आपने उनका जवाब दिया था कि तुम्हें ओसीडी हो सकती है एंड वो मामला काफ़ी बिगड़ गया था।
Ji. हम्म हम्म। <laughs> जी। आ, देखिए सृष्टि आ, को बहाने चाहिए थे मुझसे लड़ने के लिए। I think उनके बारे में हर रविवार के वार वीकेंड के वार, हर वीकेंड के वार उनके बारे में ये कहा जाता था कि सृष्टि आप दिख नहीं रहे हो, रोहित आप दिख नहीं रहे हो। तो आ, आपने नोटिस किया होगा कि मेरे बारे में ये बात कभी नहीं आई है, सलमान सर ने कभी नहीं कही है, फीडबैक कभी नहीं आया कि जसलीन दिख नहीं रही है। तो मे बी वो मुझे टारगेट करके दिखने की कोशिश कर रही थी कि मैं इसको छेड़ूंगी, इसको बोलूंगी कि तूने, मतलब ये कैसी लड़ाई है कि जसलीन तुमने पानी उड़ाया, ये क्या लड़ाई है? मतलब मुझे लगता है ये बहुत ही बेसलेस बातें हैं कि जिस तरह वो मेरे से लड़ रही थी आकर, जसलीन तुमने पानी उड़ाया, जसलीन इसको साफ करो, तो ये क्लियर मुझे ऐसा लगता है दिखने का तरीका था उसका, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि सृष्टि एंड रोहित दिख ही नहीं रहे थे। तो I think ठीक है, अगर इस तरह उसको आप you know footage लेनी थी तो फिर मेरे साथ दिख के, मेरे साथ झगड़ा करके ही फुटेज लेनी होगी वो।
वेल, इस बार जो बिग बॉस है कहीं ना कहीं ये स्ट्रैटेजी यही नजर आ रही है कि लोग सेलेब्स को ज्यादा से ज्यादा टारगेट कर रहे हैं ताकि वो दिखें।
हम्म, टारगेट कर रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। तो अ, हुआ ये है, जो मुझे ऐसा लगता है, मैं जितना टाइम स्पेंड करके आई हूँ घर में, जो कॉमनर्स आए हुए हैं, अ, उन्होंने सेलिब्रिटीज़ को इस तरह टारगेट किया है कि उनको इतनी बातें सुनाते हैं वो। अ, मुझे मेरा कैरेक्टर असैसिनेशन हुआ है, ये कहा गया है कि Jasleen is a gold digger, वो पैसे के पीछे है, और अ, अनूप जी से रिलेटेड बहुत सारी बातें मेरे बारे में बोली गई है, जो नेशनल टेलीविज़न पे किसी को कोई हक नहीं है कि किसी लड़की के बारे में इस तरह की बातें करे। तो अ, जिस तरह की बातें दीपक और सुरभि ने बोली हैं, और वो लगातार इवन श्री के बारे में बोलते हैं, श्रीशांत के बारे में कि अ, वो टूटी हुई लकड़ी हैं, और उनका बैन के बारे में एंड you know उनकी इंजरीज को लेके ज़्यादा से ज़्यादा वो हर्ट करने की कोशिश जो उनकी लगातार रही है, अ, सुरभि, दीपक और रोहित एंड सोमी, इन्होंने जो किया है उस घर में, नेक्स्ट लेवल चीज़ें, नेक्स्ट लेवल अग्रेशन है। एंड I think uh, ये उनका शायद दिखने का तरीका है कि कैसे सेलेब्स के साथ हम झगड़ा करेंगे, घुसेंगे, अननेसेसरी टॉपिक्स, कोई मतलब ही नहीं, कोई झगड़ा ही नहीं, चलते फिरते दीपिका को बोल देंगे फर्जी बहू, ए चाय वाली, ए हलवे वाली, और जसलीन को बोल देंगे ए मेकअप की दुकान, ए जा खाना खा, टास्क वास्क कुछ करती नहीं, इस तरह की बातें मतलब अननेसेसरी है ये सब। तो ये दिखने का ही तरीका रहा है उनका।
दीपिका के बारे में सबने कहा कि वो फेक हैं और वो कहीं ना कहीं आपसे बहुत ज़्यादा उनकी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी।
हम्म। जी, जी। इनिशियली जब अ, अ, हम दोनों की शुरुआत थी घर में, हम जब you know Bigg Boss के घर में गए थे, तो मेरी और उनकी बनती नहीं थी और अ, मैं उन्हें कहती थी, एक्चुअली वो कभी भी मुझे देखे तो मुझे ऐसा लगता था कि शायद ये मुझे ध्यान से देख रही है कि मेरा काम सही हुआ या नहीं, तो मैं उनको मजाक में कहती थी ये मेरी सासू माँ है और मुझे लगता है मेरी सास आ गई है जो मुझ पर निगरानी रखती है पूरी। बट विद टाइम उन्होंने भी ये महसूस किया और मुझे भी ये पता लगा कि दीपिका एक्चुअली ऐसी नहीं, she is a fabulous person. और अ, जिस तरह की हमारी बॉन्डिंग ग्रो हुई है, जिस तरह की हमारी दोस्ती ग्रो हुई है, इमेजिन मैं घर के बाहर आने के बाद उनको मिस कर रही हूँ कि मैं दीपिका से बात करूँ, श्री से बात करूँ, तो I think ये बहुत स्पेशल होता है किसी के लिए इस तरह की फीलिंग्स रखना।
ओके, sreesanth की बात करें तो कहीं ना कहीं अब लगता है कि उनकी स्ट्रैटेजी है घर से भागने की बात करना।
जी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। स्ट्रैटेजी मैं नहीं कहूँगी, हो सकता है वो मजाक में ऐसे कहते हो। श्रीशांत एक बहुत ही प्यारे बच्चे से हैं और जिस तरह वो बिहेव करते हैं, You know छोटी छोटी बात पे जैसे दीपिका के साथ लड़ लेंगे, तुमने हलवा नहीं बनाया मेरे लिए, मेरे साथ लड़ लेंगे, जसलीन तुमने मुझे ऐसा बोला, तो वो एक भाई बहन की जो नोक-झोंक होती है वो you know बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है मुझे उनकी। एंड इवन दीपिका के साथ जिस तरह का उनका रिश्ता है बहुत ही प्यारा है। तो मैं ये नहीं बोलूँगी उनकी कोई भी स्ट्रैटेजी है, it's just that वो सबसे ज़्यादा रियल है घर में। अगर उनको गुस्सा आता है तो वो गुस्सा दिखाते हैं और it's very obvious कि ह्यूमन बिहेवियर है ये। अगर आपको कभी-कभी मुझे भी लगता था कि यार क्या हो रहा है, मुझे घर से बाहर निकलना है, निकालो मुझे यहाँ से, तो अगर वो चीज़ वो एक्सप्रेस कर रहे हैं तो क्यों लोगों को ये लगे कि वो फेक है या उनकी स्ट्रैटेजी है?
हम्म।
क्यों नहीं उनको ऐसा लग सकता? तीन महीने, साढ़े तीन महीने का शो है, आपको कभी भी ऐसा लग सकता है यार छोड़ो यार ये सब, जिस तरह की बातें उनके बारे में बोली जाती हैं, क्यों नहीं लगे किसी इंसान को कि मुझे निकलना है इस घर से, मुझे नहीं रहना, और बाद में एक घंटे बाद इंसान शांत हो जाता है। तो ये स्ट्रैटेजी कहाँ से हुई? ये it's just कि वो गुस्सा है, ही is impulsive, तो वो फेक बिल्कुल नहीं है, कोई उनकी स्ट्रैटेजी नहीं है। श्रीशांत जैसे बाहर हैं वैसे ही घर के अंदर हैं।
एक और सेलेब है घर में जिनकी बहुत ज़्यादा पर्सनालिटी बाहर उभर कर नहीं आई है, वो है करणवीर, और ना ही उनकी किसी के साथ हम बॉन्डिंग देख सकते हैं, क्योंकि कभी वो हैप्पी क्लब के मेंबर होते हैं तो कभी वुल्फ क्लब के पास होते हैं, और फिलहाल तो वो दोनों साइड से ही नहीं है और काफ़ी अकेले हैं घर में।
जी। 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 हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो क्या रीज़न हो सकता है आपको लगता है?
I think uh, वो कहीं ना कहीं he is a lovely person again, but वो ना हैप्पी uh, क्लब में कहीं फंस गए। उनको लगा कि यार इनके साथ रहता हूँ तो you know मैं कुछ कर पाऊँगा गेम में, तो वो कन्फ्यूजन जो है उनका वो क्लियर दिखाई दे रहा है थ्रू आउट गेम में। तो I think उनका अगर you know game के टूवर्ड्स अगर वो कन्फ्यूजन अगर क्लियर हो जाती कि मुझे क्या करना है, जब केवी जैसे हैं वैसे ही रहें, तो शायद वो गेम में ज़्यादा नोटिस भी होते, लोगों को उनका बिहेवियर भी समझ में आता।
सलमान खान ने बिग बॉस के सफ़र में आपको कई बार कटघरे में खड़ा खड़ा किया, तो सबसे मुश्किल दिन की बात करें तो कौन सा रहा?
जी। देखिए, मुश्किल दिन मेरे लिए कोई भी नहीं रहा, क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ कि सलमान सर ने मुझे, अगर अ, मेरे फैंस ने देखा होगा, लोगों ने देखा होगा कि मुझे कभी भी डांट नहीं पड़ी है उनसे। उन्होंने एक बहुत प्यारे तरीके से मे-, मेरे साथ मतलब, अ, you know बड़ी स्वीटली मुझे कुछ चीज़ें समझाई होंगी, लेकिन उन्होंने मुझे डांट नहीं लगाई। और मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे बिग बॉस के जर्नी में थ्रू आउट, अ, मुझे वीकेंड के वार पर डांट वाट नहीं पड़ी है उनसे। अदरवाइज़ तो अगर वो क्लास लेने पर आ जाए तो वो सबकी क्लास ले लेते थे, वो नहीं सोचते थे। और, अ, चाहे वो श्रीशांत हो, चाहे वो सुरभि हो, दीपक हो, सबको डांट पड़ती थी, पर मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ है। And I am very happy. कटघरे में खड़े होकर जो इल्ज़ाम भी मुझ पे लगे हैं, मैंने बहुत ही ओपनली उन चीज़ों का जवाब दिया है and he was happy.
Thank you so much Jasleen हमसे Bigg Boss की चर्चा करने के लिए।
Thank you Shreya, thank you so much, thank you. Hi guys, मैं हूं jasleen matharu और आज चाय की चर्चा पे हमने बिग बॉस की बहुत सारी बातें की है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe to Hindi Rush.
Raj.